अब घर छोटा हो या फिर बड़ा हो, पर वहाँ पर लाइट की आवश्यकता तो होती ही है और लाइट का काम हमारे इलेक्ट्रिशियन भाई करके देते हैं। पर जहाँ तक बात आती है इलेक्ट्रिशियन को काम देने की, तो किस रेट पर हमें इलेक्ट्रिशियन को काम देना चाहिए, इस साल के क्या रेट चल रहे हैं और कौन सी मेथड्स होती है जिनका इस्तेमाल करके आप इलेक्ट्रिशियन को काम दे सकते हो, तो इन सभी चीजों के बारे में हम आज के वीडियो में देखेंगे। जहाँ तक बात आती है इलेक्ट्रिशियन को काम देने की, तो उसके मेनली दो टाइप होते हैं। एक होता है विथ मटेरियल और दूसरा होता है labour rate पे। विथ मटेरियल जब आप इलेक्ट्रिशियन को काम देते हैं तो उसमें लेबर प्लस मटेरियल इन दोनों का चार्ज लिया जाता है। और रही बात labour rate की, तो वहाँ पर मटेरियल देने की जिम्मेदारी आपकी होती है और जो लेबर का कॉस्ट होता है वही सिर्फ आपको इलेक्ट्रिशियन बताते हैं। अब यहाँ पर labour rate के भी दो टाइप होते हैं, एक होता है एटम रेट और दूसरा होता है लमसम रेट। अब वीडियो के शुरुआत में हम ये जानते हैं, अगर आप इलेक्ट्रिशियन को लमसम रेट पे काम देने वाले हैं तो 1000 स्क्वायर फीट के लिए इलेक्ट्रिशियन को कितने रुपए देने चाहिए। अब जो लमसम रेट पर आप इलेक्ट्रिशियन को काम देते हैं तो उसका अप्रोक्सीमेटली चार्ज होता है 1000 स्क्वायर फीट के लिए 15,000 से लेकर 25,000 रुपए तक आप इलेक्ट्रिशियन को डायरेक्टली लमसम रेट पर काम दे सकते हो। तो अब हम जानकारी लेते हैं, अगर आपको एटम रेट पे काम देना है तो किस रेट के हिसाब से इलेक्ट्रिशियन को रेट देने चाहिए। तो वीडियो में सबसे पहले और सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट के बारे में बात करते हैं, जो कि है लाइट पॉइंट। अगर हम एक लाइट पॉइंट की बात करें तो उसका रेट एक सौ बीस रुपए से लेके एक सौ पचास रुपए तक हो सकता है। नेक्स्ट हम बात करते हैं पावर पॉइंट के बारे में, तो एक पावर पॉइंट का चार्ज जो है एक सौ पचास रुपए से लेके एक सौ सत्तर रुपए तक होता है। एमसीबी की अगर हम बात करें तो सौ रुपए से लेके एक सौ बीस रुपए तक चार्ज होता है। सीलिंग फैन अगर आपको लगवाना है तो सौ रुपए तक चार्ज लिया जाता है। उसी तरह से अगर आपको ट्यूबलाइट फिटिंग करवानी है तो उसका चार्ज साठ रुपए से लेके सौ रुपए तक होता है। एसी पॉइंट की अगर हम बात करें तो उसके लिए चार्ज लिया जाता है सात सौ रुपए से लेकर नौ सौ रुपए तक। प्लास्टर को जो झरी मारी जाती है तो उसका कॉस्ट जो है वो रनिंग फीट पे होता है, तो उसका कॉस्ट बारह रुपए रनिंग फीट से लेकर पंद्रह रुपए रनिंग फीट के हिसाब से होता है। उसी तरह से रनिंग फीट में कुछ और भी आइटम आते हैं, जैसे कि आपकी वायर, तो एक एम एम की वायर है तो उसका चार्ज होता है तीन रुपए रनिंग फीट के हिसाब से। वन पॉइंट फाइव एम एम की वायर है तो उसका चार्ज होता है पांच रुपए रनिंग फीट के हिसाब से। 2.5 की वायर है तो उसके लिए छह रुपए रनिंग फीट के हिसाब से चार्ज होता है। उसके बाद बारी आती है चार एम एम वायर की, तो उसका चार्ज होता है सात रुपए से लेके आठ रुपए रनिंग फीट के हिसाब से। उसके बाद अगर हम बात करें फैन की, तो जिस तरह से हमने सीलिंग फैन का चार्ज देखा है सौ रुपए, उसी तरह से अगर आपका वॉल फैन है या फिर एग्जॉस्ट फैन है तो उसके लिए सौ रुपए पर फैन के हिसाब से चार्ज लिया जाता है। उसके बाद बारी आती है अर्थिंग की, तो अर्थिंग के लिए एक हजार रुपए से लेके तेरह सौ रुपए तक चार्ज लिया जाता है। गेट की अगर आपको लाइट फिटिंग करवानी है तो उसके लिए डेढ़ सौ रुपए से लेके दो सौ रुपए तक चार्ज लिया जाता है। एंकर बोल्ट फिटिंग करने के लिए सौ रुपए तक चार्ज लिया जाता है। इन्वर्टर अगर आपको फिट करवाना है तो उसके लिए पांच सौ रुपए से लेके आठ सौ रुपए तक चार्ज लिया जाता है। टीवी फिटिंग अगर आपको करवाना है तो उसके लिए तीन सौ रुपए से लेके चार सौ रुपए चार्ज होता है। टू पोल एमसीबी है तो उसके लिए दो सौ रुपए तक चार्ज होता है। थ्री पोल एमसीबी है तो उसके लिए तीन सौ रुपए तक चार्ज लिया जाता है और फोर पोल एमसीबी है तो उसके लिए चार सौ रुपए तक चार्ज लिया जाता है। उसके बाद अगर आपको मोटर स्टार्टर फिटिंग करवानी है तो उसके लिए दो सौ रुपए से लेकर तीन सौ रुपए तक चार्ज आता है। कैमरा केबल का अगर आप इस्तेमाल करते हैं तो उसका रनिंग फिट के हिसाब से छह रुपए चार्ज होता है। उसके बाद में आरसीसीबी सिंगल फ़ेज़ के लिए पर पीस के हिसाब से पाँच सौ रुपए से लेकर छह सौ रुपए तक चार्ज आता है। आरसीसीबी थ्री फ़ेज़ के लिए हज़ार रुपए से लेकर बारह सौ रुपए तक चार्ज आता है। अब यहाँ पर हमने बहुत सारे आइटम जो है उन्हें कवर कर लिया है, पर अगर आपको और भी ज्यादा पॉइंट के बारे में जानना है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं आपको एक लिंक दूंगा। उस लिंक पर अगर आप क्लिक करते हो तो सभी आइटम के क्या रेट चल रहे हैं उनके बारे में आपको आराम के साथ जानकारी मिल जाएगी। देखिए दोस्तों, अब यहाँ पर ये जो रेट मैंने आपको बताया है, जरूरी यह नहीं कि आपके यहाँ पर भी वही रेट हो, क्योंकि आपके एरिया अनुसार ये रेट कम या फिर ज्यादा हो सकते हैं। आपके एरिया में क्या रेट चल रहे हैं इसके बारे में कमेंट बॉक्स में कमेंट करना ना भूलें। और जब भी आप इलेक्ट्रिशियन को काम देने वाले हैं तो उससे पहले एक बार इलेक्ट्रिशियन का काम चेक जरूर कर लीजिए। सिर्फ कम रेट दिए है इस वजह से इलेक्ट्रिशियन को काम मत दीजिए। इलेक्ट्रिशियन को काम देने का सबसे इंपॉर्टेंट फैक्टर होता है उसकी काम की क्वालिटी। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो जरूर इसे लाइक कर दीजिए। चैनल पे अगर आप लोग नए आए हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दीजिए। और इन तीनों वीडियो में से कोई एक वीडियो आपके जरूर काम में आ सकता है।